तो भाई जिज्जी ने, बड़कनी जिज्जी ने भाई फोर्टी एट थाउज़ेंड की साड़ी हम्म, भाई की शादी के लिए पहनी, पहननी है। उन्होंने टाइटल भी लगाया फोर्टी एट थाउज़ेंड की साड़ी भाई की शादी के लिए। लेकिन जिज्जी सब लोगों ने नीचे लिख रहे हैं सब कमेंट्स कि ये साड़ी बत्तीस हज़ार कुछ की है। हाँ ठीक है, तुमने ली है कांजीवरम साड़ी तानियारा ऐप से जो इनकी एक फ्रेंड ने रिकमेंड करी थी, लेकिन यहाँ पे ना ये साड़ी एक लाख की है। यूट्यूब पे किसी ने कमेंट किया था, है ना, कि जिस तरह से तुम कलर चूज़ किया है वैसी साड़ी तो इस ऐप पे तानियारा साइट पे बहुत महँगी मिलेगी, एक लाख सत्तर हज़ार, साठ हज़ार, पचास हज़ार, चालीस हज़ार। लेकिन नहीं, ये साड़ी बहुत सस्ती है। लेकिन जीजी ये साड़ी अगर ऑनलाइन आप लोग देखें प्योर सिल्क साड़ी कांजीवरम की, तो ये बत्तीस हज़ार कुछ की है। तो तुमने टाइटल में ये फोर्टी एट थाउजेंड क्यों लिखा है? अब ये भी मतलब टाइटल टाइटल खेलती हैं ताकि लोगों को पागल बनाया जाए। हाँ, आपको ये नहीं पता कि लोग भी यहाँ पे हैं जो बहुत एक्सपर्ट हैं, ठीक है, कांजीवरम सिल्क पहनते हैं, जिन लोगों को बहुत नॉलेज है सिल्क की साड़ियों की, और यहाँ पे ऑनलाइन भी लोग सर्च कर सकते हैं। तो आपका झूठ फिर से पकड़ा गया, आपने कल अपनी वीडियो में झूठ बोला, मतलब साड़ी आपकी इतनी महँगी नहीं थी। बाकी जिज्जी ने आज की वीडियो में, पूरी वीडियो में कांजीवरम, कांजीवरम, तानियारा ऐप, तानियारा ऐप, और मेरी फ्रेंड ने मुझे रिकमेंड किया था क्योंकि मुझे ओरिजिनल कांजीवरम चाहिए थी, ओरिजिनल या फिर बनारसी चाहिए थी, तो मैंने कांजीवरम साड़ी ली है। और ये है अपनी साड़ी दिखाई गई है, बाकी उसके साथ में ऑरेंज ब्लाउज आया तो मैं ये नहीं पहनूंगी, मैं पिंक पहनूंगी। लोग भी नीचे लिख रहे हैं कि कॉन्ट्रास्ट अच्छा लगता है, आपको ऑरेंज ही पहनना चाहिए, जो ये कॉम्बिनेशन है ना उसके साथ पिंक का ऑरेंज ही जाता है। So friends, welcome to my channel, it's me Swati. कैसे हैं आप लोग? आई होप होप आप लोग बहुत मज़े में होंगे। और देखिए बड़कन्नी जिज्जी का फिर से एक झूठ पता चल गया आप लोगों को, है ना, ये कितने झूठ बोलती हैं। और टाइटल इसलिए लगाया था, पहले ये दो तीन दिन से इनकी तानियारा तानियारा कर रही थी, साड़ी आ गई है, मेरा वेडिंग आउटफिट, और मैं सोच रही हूँ मैं दिखाऊँ नहीं दिखाऊँ, कुछ सरप्राइज होना चाहिए, लेकिन फाइनली कल दिखा दिया। क्योंकि जिज्जी को था कि भाई जब मैं इतनी महंगी साड़ी ले रही हूँ तो कहीं ना कहीं इसका प्रचार भी करना ज़रूरी है, है ना। खूब प्रचार वगैरह करके और जितने पैसे के लगाए हैं, होना हो इनको डिस्काउंट अच्छा खासा मिला है इस साड़ी पे, तभी जिज्जी ने ली, वरना जिज्जी इतनी महंगी साड़ी कतई ना ले सकती है। तो उसमें काफ़ी चीज़ें थी कि आ, मैंने इसलिए बाई किया क्योंकि वहाँ पे ओरिजिनल ही मिलेगी कांजीवरम या बनारसी। और मेरा दिल तो कह रहा था कि साड़ी पे रेखा जी की साड़ी पे इनका जिद्दी का दिल जो अटका हुआ था, कांजीवरम या बनारसी, मैंने कांजीवरम की ली है क्योंकि इस ऐप पे तानियारा पे बहुत अच्छी ओरिजिनल साड़ियाँ मिलती। कहीं ना कहीं तानियारा की जब बात बार बात हो रही थी ना, तो ऐसा लग रहा था कि कहीं ना कहीं ये जिज्जी पूरा प्रमोशन कर रही हैं। और फिर इन्होंने कई सारी चीज़ें करी। भाई जिज्जा जी की रिपोर्ट, जिज्जा जी की बीमारियों की भी आजकल खूब बातें हो रही हैं, एक दो दिन से आप लोगों ने देखा होगा। तो अचानक से जिज्जा जी की बीमारियां, हाय ये क्यों आ रही है, हाँ बार बार ये क्यों दिखाया जा रहा है, क्यों एक सिंपैथी कार्ड खेला जा रहा है। कल जिज्जी ने बोला कि मैं बहुत परेशान थी, लेकिन इसलिए परेशान थी क्योंकि जिज्जी को रिपोर्ट समझ नहीं आ रही थी। तो cholesterol, H D L, L D L, triglyceride सबकी बात की गई और इनका कोलेस्ट्रॉल जो कि 131 आया है, पहले ये 273 था। ट्राइग्लिसराइड्स इनके टू सेवेंटी थ्री से टू हंड्रेड इलेवन हो गए। और एच डी एल बता रही थी कि थर्टी थ्री है, पहले अभी ट्वेंटी सिक्स है, पहले थर्टी थ्री था। तो कहीं ना कहीं इतना कम हो जाएगा और मुझको हमने इतनी अच्छी डाइट स्टार्ट की, इसलिए फ़र्क पड़ा है। और मैं घबरा गई थी क्योंकि H D L thirty three था, अभी ट्वेंटी सिक्स आया है। तो जिज्जी को ये नहीं पता था, जिज्जी ने फिर डॉक्टर सियोल की वीडियोस देखी जिसमें उनको पता चला कि अगर कोलेस्ट्रॉल कम होता है तो एच डी एल जो कि गुड लिपिड्स होते हैं, गुड फैट्स होते हैं, वो भी कम होते हैं। कल जिज्जी की स्क्रिप्ट में था H D L L D L सब चीज़ें से इंट्रोड्यूस कराया गया था। बड़कन ने जिज्जा ने बोला था ये सब तेरे को बोलना है, बार बार कट लगा लगा के जिज्जी खूब एक्सप्लेन कर रही थी। और ये सब क्यों हुआ? अरे भाई मेरी डाइट की वजह से, मैंने जो इनको डाइट दी है, है ना, आ, मैंने डॉक्टर सियोल की, क्योंकि मैं बहुत परेशान हो गई थी, मुझको रिपोर्ट समझ नहीं आ रही थी कि ये जो एच डी एल है ना, जो गुड लिपिड होता है, ये इनका कैसे कम हो गया। तो इनको लगा कि फिर इन्होंने दो तीन वीडियोस देखी, इतना परेशान हो, इतना परेशान हुई। डॉक्टर सियोल का इन्होंने नाम लिया जो कि इनको ही चार साल से फॉलो कर रही थी। इतने कम इंटरवल में ये कम हो रहा है अब इनका कोलेस्ट्रॉल, और मैं परेशान हो गई थी एच डी एल को लेके। फिर डॉक्टर की रिपोर्ट भेजी मैंने, मेरी फ्रेंड को रिपोर्ट भेजी, फिर उनका जवाब रिवर्ट बैक आया, तब मुझको तसल्ली हुई, तब जिज्जी ने कैमरा उठाया और वीडियो बनाया। सोचिए, हाँ, मतलब मुझे समझ नहीं आता ये कौन सी फ्रेंड है जिनको फ़ोन पे ये रिपोर्ट भेज देती है और कौन से डॉक्टर हैं जो फ़ोन पे कंसल्ट कर लेते हैं। देखिए मैं मानती हूँ कि जो बहुत क्लोज या बहुत फैमिली डॉक्टर होते हैं उनका तो फिर भी समझ में आता है, ठीक है। तो ये डॉक्टर डॉक्टर कार्ड खेल रहे हैं। उधर बग्गा, भाई बग्गे ने भी ये स्टार्ट कर दिया। अगर मैं बग्गे की वीडियो पे आऊँगी अभी, और इनको इस डाइट लाइफस्टाइल में रहना पड़ेगा। बाकी इन्होंने अपनी वही वाली साड़ी बताई है, लेकिन जिज्जी आपकी झूठ पकड़ा गया है। आपने जो ये फोर्टी एट थाउजेंड की साड़ी बताई है, कुल मिला के तीस बत्तीस हज़ार की साड़ी है, ठीक है। तो यहाँ पे लोगों को पागल ना बनाओ, लोग जो आपसे एक्सपेक्ट करते हैं ओरिजिनल प्राइस तो वो ही बताओ, ठीक है। अब हम आते हैं बग्गा मामा पे। भाई बग्गा मामा ने टाइटल डाला है, कुल मिला के चार मिनट कुछ का वीडियो आया है। ऐसे टाइम पे ये होगा पता नहीं था मुझे। अब देखो, अब ये अगर वीडियो में डालता कि मैं बीमार हूँ, मुझे फीवर आ गया एक सौ तीन और मुझे कफ हो गया, तो कोई ना देखने आता। लेकिन कुछ इस तरह का टाइटल डालो, ऐसे टाइम पे ये होगा पता नहीं था मुझे। भाई उधर जिज्जा जी बीमार, ठीक है, उनकी टेस्ट, उनकी रिपोर्टा करा, ब्लड टेस्ट कराया गया, रिपोर्ट आई है, और इधर बग्गा मामा भी बीमार, मतलब ये हो क्या रहा है, शादी का टाइम आने वाला है, ठीक है, लेकिन ये सब के सब बीमार क्यों हो रहे हैं। खैर गुड मॉर्निंग गाइस, गाड़ी में चलाते चलाते व्लॉगिंग करते करते पूरी बात की गई है। तो मैं सुबह सुबह डॉक्टर के पास जा रहा हूँ क्योंकि मेरी तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब हो गई थी। रात को मैं बहुत दो ढाई बजे तक नहीं सोया था क्योंकि मैं स्टीम ही लेता रहा, उठ उठ के बाहर कफ कर रहा था, बहुत कफ है, कोल्ड है, फीवर भी है, मेरे गले में दर्द है और चेस्ट कंजेशन है, बहुत ज़्यादा रे, रेशा बना हुआ है, हाय रे दैया, मतलब प्री वेडिंग शूट से जब से बग्गा आया तब से बीमार हो गया। उसी टाइम वो बग्गी को भी फीवर था, बग्गे को भी फीवर था, कोल्ड था अगर आप लोगों को याद हो। वैसे कोल्ड से याद आया, आजकल तो छुटकन्नी को भी कोल्ड हो रखा है, उधर विद जाहिल आंटी को भी कोल्ड हो रखा है, तभी तो लोग कह रहे थे कि वो छुटकन्नी ही है। हाँ, दोनों को साथ में कोल्ड हो रखा है, क्या बात है। इधर वो नाक वो सुनक सनक रही है, इधर ये नाक सनक रही है। खैर, मेरे गले में दर्द है और चेस्ट कंजेशन है, बहुत ज़्यादा रेशा बना हुआ है। रात को जैसे ही कफ आती थी तो उसी टाइम पे मैं गर्म पानी बार बार पी रहा था। इन ऑल तबीयत बहुत ख़राब है बग्गा मामा की। और बग्गा मामा मतलब अभी तो शादी भी आने वाली है और तुम पे देखो घर का इतना सारा काम, पूरा परिवार इतना काम इतना काम इतना काम कि अब बीमार होता जा रहा है। छुटकन्नी को भी हुआ था कोल्ड, याद होगा आप लोगों को। अब तो उसका वीडियो ही नहीं आया लास्ट में, उसने जो गृह प्रवेश पूजा के नाम पे पागल बनाया लोगों को, और वहाँ पे सबसे ज़्यादा पागल तो भी अंकुश को बनाया गया है। हाँ, जो बारह तारीख थी जिस टाइम वो मिल सकता था अपने बेटे से, उसको बोल दिया गया कि घर में फंक्शन है, I am busy guys, I am very busy. जैसे ही सुबह हुई सात बजे बग्गा मामा उठा और गर्म पानी के गार्गल किया और फिर मम्मी ने बोला जा बेटा जा, तू दवाई लेकर आ। एक है मेरे सरजीत अंकल जी, डॉक्टर जी की बात कर रहे थे कि उन्हीं के पास दवाई लेने जा रहा हूँ, उनसे ही मेरे को फ़र्क पड़ता है हमेशा, कहीं बाहर से लूँगा तो और ज़्यादा दिक्कत हो जाएगी, उनसे दवाई लूँगा एक दो खुराक में मैं फ़र्क पड़ जाएगा दवाई का। तो बग्गा मामा is not feeling well. रात को मेरे से मेरे को ठंड भी बहुत लगी, गला दर्द, बुखार, ठंड सब हो गया। मतलब बार बार इस चीज़ को क्यों बोला जा रहा था कि गला दर्द, बुखार सब कुछ हो गया, तो बेटर है भैया अपना ध्यान रखो, अब तो शादी भी सर पे है, शादी भी होने वाली है। हाँ, प्री वेडिंग के बाद मेरी तबीयत ठीक हो गई थी, तो बग्गा मामा फिर आया। प्री वेडिंग वाले दिन मेरी तबीयत ख़राब थी लेकिन ठीक हो गई थी, लेकिन ये फिर से सब कुछ हो गया। बाहर काम करने की वजह से शायद बारिश भी थी और बाहर निकला तो मैं भीगता ही रहा। बाहर इतना मैंने काम कराया, मैं क्या बोलूँ, बारिश भी हो रही है, ठंड भी हो रही है, गला भी ख़राब हो रहा है। लेकिन हमने कभी बग्गा मामा तुम्हें बाहर काम करते हुए नहीं देखा। लेकिन ये हो सकता है कि हाँ, तुमने जो वहाँ पे प्री वेडिंग शूट किया आंचल के साथ बाहर दिन रात जो शूट हो रहा था उसकी वजह से बेशक हो गया हो, लेकिन काम वाली बात तुम ना करो, तुमसे बड़ा काम चोर कोई नहीं है बग्गा है। सारा काम तो तुम अपने जो चाचा जी हैं उनसे ही करवाते हो मैक्सिमम, और जो लेबर्स हैं। डॉक्टर जी बोलेंगे वहाँ पे कि वो बड़े मजाकिया हैं, बड़े फनी पंडित जी हैं, बोलेंगे कि पंडित जी ये क्या कर लिया, काफ़ी मजाक भी करते हैं। बाकी वीडियो आके बनाता हूँ क्योंकि मुझे बोलने में भी दिक्कत आ रही है। पंडित जी ये क्या कर लिया, ये तो ठीक है, लेकिन आज की वीडियो में कह रहे थे कि पूजा में मैं बैठ ही नहीं पाया पूरा। मतलब ये कैसे पंडित हो जो तुम लोग लक्ष्मी जी की पूजा थी उसमें से भी उठ के आ गए, और वजह बताई गई कि I was not feeling well, मेरी तबीयत ठीक नहीं थी। <clears throat> खांसी आ गई, बार बार कफिंग हो रही थी। और मुझको आप लोगों को फिर लास्ट में बग्गा को याद आ गया कि भैया दिवाली, आई थिंक दिवाली वाले दिन का ये वीडियो है जो अब डाला गया है कि आप लोगों को दिवाली की शुभकामनाएं और आप सबको दिवाली सुखी सुखों की आए, दिवाली में कोई दुख ना मिले, सुख सुख मिले। फिर डॉक्टर के क्लिनिक के बाहर ही पहुँच गए हैं नाइन फिफ्टीन, सुबह सुबह पहुँच गए डॉक्टर जी अभी नहीं आए हैं और मैंने छुटकन्नी को बोला है कि तू एक बार फ़ोन करके दे। क्यों भाई? तुम नहीं फ़ोन कर सकते हो? तुम्हारे पास मोबाइल नाम का कुछ नहीं है क्या? लेकिन नहीं, छुटकन्नी छुटकन्नी को बोला है कि वो फ़ोन करे मतलब उसको नौकर ही बना रखा है इन लोगों ने। फिर मैं घर ही चला जाता हूँ, बट फिर इन्होंने सोचा कि अभी तक वो आई नहीं तो मैं घर चला जाता हूँ, लेकिन घर जाना सही नहीं क्योंकि आज दिवाली है। मुझे ये समझ नहीं आया कि कौन, दिवाली वाले दिन कौन सा क्लिनिक खुला रहता है, कौन सा डॉक्टर ओपन रहता है। बग्गे के हिसाब से क्लिनिक खुला था, लेकिन let me tell you ना इन्होंने डॉक्टर दिखाया, लेकिन हाँ <clears throat> बाद में इन्होंने बताया ज़रूर कि मेरे को इंजेक्शन लगा है। किसी से पूछ रहा भी था कि कितने बजे आएँगे, नौ बजे। फिर आते टाइम दिखाया, डॉक्टर अंकल ने टीका लगाया है, इन्होंने दिखाया कुछ नहीं, लेकिन आते टाइम गाड़ी में बोल रहे कि मेरे को टीका लगा और मुझे 103 डिग्री बुखार था, दवाई दी है, दो दिन दवाई खाओ फिर चेक करवाओ। मतलब बग्गा मामा की तबीयत ख़राब होना शुरू हो गई। बग्गा मामा का इलाज यही है कि भाई आंचल, जब उसको आंचल मिलेगी, जब वो आंचल आ जाएगी, कंटेंट मिलेगा, तब तबीयत अपने आप ठीक हो जाएगी, है ना बग्गा। दवाई दी है, दो दिन दवाई खाओ फिर चेक करवाओ। और खाने पीने को सब कुछ मना कर दिया, रोटी सब्जी सब मना कर दिया, बस खिचड़ी अलाउड है, ब्रेड अलाउड है। और अंकल जी बहुत अच्छी दवाई देते हैं, उनकी जल्दी से मतलब फ़र्क पड़ जाता है, अच्छे से चेक भी करते हैं, रिलीफ मिल जाता है। उन्होंने गले में ग्लिसरीन का तुम्बा भी लगा दिया और उससे मुझको काफ़ी काफ़ी रिलीफ मिला है। खैर देखिए, हम लोग तो यही प्रे करते हैं कि क्योंकि इनकी शादी होने वाली है तो जल्दी से जल्दी ये ठीक हो जाए, अगर ये झूठ नहीं बोल रहे हैं तो। देखिए इन तीनों भाई बहनों का ना समझ नहीं आता कब ये मतलब कुछ भी झूठ बोल सकते हैं। अब देखिए डॉक्टर वाली बात ले लीजिए, कह रहे थे कि नाइन फिफ्टी मैं वेट कर रहा हूँ, लेकिन दिवाली वाले दिन, और वो भी संडे भी था और डॉक्टर अवेलेबल थे उस टाइम, मुझे ये समझ नहीं आया, तो ये झूठ भी हो सकता है, है ना। कल हम अच्छा कल हम लोग ये फिर गाड़ी में दिखा रहे थे कि कुछ सामान हम सैनिटरी का लेकर आए थे, सैनिटरी का, लेकिन इन्होंने सैनिटेशन बोल दिया। सैनिटरी का हम लोग सामान लेके आए थे, कुछ सामान गलत निकल गया था, तो ये मैं जाते टाइम चेंज भी करवा लूँगा। और फिर मैं घर से निकल जाऊँगा, फिर मैं घर के लिए निकल जाऊँगा और कुछ सामान पूछ लेता हूँ Preeto से, मम्मी से, कुछ लेकर तो नहीं आना, गले में दर्द है, कफ है, चेस्ट कंजेशन सब है। अंकल बोले स्टीम लेने की ज़रूरत नहीं है, गले की ही वजह से सब है, आ, गले की वजह से सब हुआ है। और मैं बिस्किट खा के आया था क्योंकि मुझको पता था कि यहाँ पे दवाई इंजेक्शन मिलेगा, तो मतलब ऐसे भूखे पेट बिना कुछ खाए ऐसे इंजेक्शन या फिर दवाई नहीं लेनी चाहिए, एम्प्टी स्टमक कुछ भी नहीं दवाई खानी चाहिए। और फिर <clears throat> फिर घर पे आ चुके हैं, मंझे पे लेटे हुए हैं चारपाई पे, और छुटकन्नी के हाथ में इनका कैमरा है, छुटकन्नी इनका वीडियो बना रही है और वो पूछ भी रही है कि तेरे तो गले में दर्द था ना, तुझको पता था तेरे को कितना फीवर है? तो उसने बोला मेरे को डॉक्टर ने बताया 103 डिग्री फीवर है। और तो Preeto ने बोला तुझे लग रहा था कि बुखार है?
नहीं, गले में दर्द ही था ना तो फिर बोल रही थी कि चल तूने इसने खिचड़ी खाई है और थोड़ी देर ऐसे सो जा मतलब खिचड़ी खा के सो जा और थोड़ा देर बाद कुछ और खाई हो, अभी खिचड़ी खा के दवाई ली है इसने। बग्गा कह रहा था कि मैं ब्रेड वगैरह खा लूँगा तो बग्गी Preeto ने, देखिए ये तीनों <laughs> भाई बहन अगर ये लोग झूठ भी बोल रहे होते हैं, कोई स्क्रिप्ट भी होती है ना तो एक दूसरे का साथ बखूबी निकालते हुए दिखते हैं, निभाते हुए दिखते हैं। लेकिन वहाँ पे जो बग्गी माँ, बग्गी आने वाली आंचल, वो सच बोल देती है हाँ मतलब उसके तो पता चल जाता है, जैसी वो बातें पकड़ लेती हैं। आप सबको दिवाली की शुभकामनाएँ नेक्स्ट डे हो गया है। अभी फीवर कम है बट गले में दर्द है और थकान भी बहुत ज़्यादा है। तो मैं ऊपर माता रानी की पूजा तो हो रही थी बट मैं ज़्यादा देर नहीं बैठ पाया, इतनी थकान हो रही थी। मुझे समझ नहीं आया माता रानी की पूजा में बैठ नहीं पाया और फिर बाद में कह रहा था कि अभी मैं थोड़ा बाहर होके आया। बाहर जाने का मैं थकान नहीं हुई, लेकिन माता रानी की पूजा में बैठने में मेरे को थकान हो गई। अभी दवाई खा के रेस्ट करूँगा, मुझको ज़्यादा नहीं चला जा रहा है, बैठने में भी प्रॉब्लम हो रही है। पूरी तरह से रेस्ट लूँगा, दोपहर को मैं सो सो रहा था दो तीन घंटे और अभी शाम को थोड़ा निकला था, अभी मेडिसिन लेके फिर मैं रेस्ट करूँगा। तो कुल मिला के बग्गा मामा अभी थोड़ा फीवर बेटर है, फीवर ठीक हुआ है, लेकिन स्टिल गले में दर्द है, गले में प्रॉब्लम है। फिर next day good morning guys, मैंने सोचा <clears throat> था कि नया घर बना है है ना, अच्छे से दिवाली सेलिब्रेट करेंगे, बट तबीयत ख़राब हो जाएगी, हमें नहीं पता था दिवाली इतनी बेकार निकली, बट अच्छी थी, घर में हमने पूजा करी, पूजा में ज़्यादा देर नहीं बैठ पाया और माथा टेक के नीचे मैं लेट गया था। अभी डॉक्टर के यहाँ होकर आया हूँ, फिर दवाई दी है डॉक्टर ने, पहले जो दवाई दी थी वो फीवर की थी, अभी गले की दी है, गला थोड़ा ठीक हो गया है मेरा कुल मिला के। और फिर कुछ देखते हुए वीडियो उन्होंने एंड कर दी। तो बग्गा मामा की तबीयत हो चुकी है अचानक ख़राब। अब ये आप लोग ही बताइए, स्क्रिप्टेड बीमारियाँ उधर उधर जो बड़े जिज्जा जी हैं उनकी cholesterol, H D L, L D L, triglycerides की बात की जा रही है, उनकी बीमारियां लाई जा रही हैं, और इधर बग्गा मामा इसकी भी तबीयत होने लगी है ख़राब। तो ये सब ड्रामे क्यों किए जा रहे हैं, वो भी शादी के इतने दिन पहले, ताकि हम लोग ज़्यादा खर्चा ना कर पाएँ। हाँ, उधर से लड़की वाले एक्सपेक्ट ना करें ज़्यादा कि ये करें ये करें, तो ये सब चीज़ें इसीलिए चल रही हैं। बाकी शगुन शगुन शगुन, हाँ लोग बोल रहे थे शगुन दिखाओ, शगुन का सामान तो दिखाया नहीं गया। बाकी बग्गा मामा तुम्हारी तो दिवाली भी आई होगी, खूब सारा सामान भी आया होगा तुम्हारे ससुराल से, हाँ अब तो ससुराल ही हो गया, लेकिन तुमने शगुन का सामान भी नहीं दिखाया, दिवाली पे भी कुछ नहीं दिखाया, मतलब ये तो हद ही हो गई, क्या बात है। और बोल यहाँ पे पूरा जो व्लॉग बनाया दिवाली के एक दिन पहले इन्होंने कि बीमारियों में ही निकल गया। खैर कोई बात नहीं, हो सकता है ठीक हो जाओ तब वो सब चीज़ें दिखाओ। वेट ज़रूर करेंगे सब लोग भैया, देखना चाहते हैं कि क्या क्या सामान आया। शगुन नहीं दिखाया, कम से कम दिवाली पे तो सामान सब दिखा दो जो चीज़ आई होंगी। तो चलिए ये था कुल मिला के। बाकी छुटकन्नी का वीडियो देख ही लिया था हमने, बता ही दिया था। गृह प्रवेश पूजा के नाम पे लोगों को बनाया गया पागल, नॉर्मल लक्ष्मी पूजा थी जो दिवाली वाले दिन रात में होती है। चलिए फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिए।
और बग्गा मामा गेट वेल सून भाई शादी होने वाली है हाँ तो अपना ध्यान रखो, ठीक है, जल्दी से ठीक हो जाओ। और उधर बड़कन्नी जी झूठ कम बोला करो हाँ फोर्टी एट थाउज़ेंड की साड़ी जो कि थर्टी टू थाउज़ेंड की आई है हाँ उसको फोर्टी एट थाउज़ेंड की बता रही हो। तानियारा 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 बार बार ये कर रही हो। और बीमारियों का बहुत ज़्यादा हो रहा है, थोड़ा पॉजिटिविटी लाओ। भैया लोगों के घर में शादियाँ होती है तो अच्छी अच्छी बातें करते हैं, है ना, पॉजिटिविटी बांटते हैं। ये नहीं कि बीमारियाँ बीमारियाँ, अभी जो बीमारियों का टॉपिक शुरू हुआ है ना जीजी ना, ये चीज़ें अच्छी नहीं है। और फिर जीजी कह रही थी तुम लोग ही कहते हो ना बिना तेल का खाना खिलाती हूँ, देखो देखो इनकी कितनी सारी चीज़ें विद इन थ्री मंथ्स इतने कम गैप में मैंने देखो ठीक कर दी है ना गाइस। तो अपनी तारीफ अपनी जुबानी कर रही थी जीजी। चलो भाई मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much for watching. और वीडियो अच्छा लगा तो लाइक ज़रूर करके जाइएगा। Bye bye and take care.